हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मगध साम्राज्य के अंतर्गत हर्यक वंश के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। हर्यक वंश स्टार्ट करने से पहले मैं आपको मगध साम्राज्य के बारे में थोड़ा सा इंफॉर्मेशन दे देता हूं। देखिए, मगध साम्राज्य का जो शासनकाल था वह 544 बीसी से एक सौ चौरासी बीसी तक था और इन शासनकाल के बीच मगध साम्राज्य में चार वंश हुए हैं। इसमें से पहला है हर्यक वंश और इस वंश के संस्थापक थे बिम्बिसार। उसके बाद जो मगध साम्राज्य में दूसरा वंश हुआ है हर्यक वंश के बाद, वह था शिशुनाग वंश और इसके संस्थापक थे शिशुनाग। उसके बाद जो तीसरा वंश हुआ है वह है नंद वंश और नंद वंश के संस्थापक थे महापद्मानंद। उसके बाद जो अंतिम वंश हुआ है मगध साम्राज्य में वह है Maurya vansh और इस वंश के संस्थापक थे चंद्रगुप्त मौर्य। तो मगध साम्राज्य के अंतर्गत चार वंश हुए हैं, हर्यक वंश, शिशुनाग वंश, नंद वंश और Maurya vansh. इसमें से पहला है हर्यक वंश। तो चलिए देखते हैं हर्यक वंश। देखिए, हर्यक वंश का शासनकाल था 544 बीसी से 412 बीसी तक और हर्यक वंश को उपाधि दिया गया है पितृहंता वंश का और इस वंश के संस्थापक थे बिम्बिसार। मैं आपको ये बता देता हूं कि पितृहंता वंश क्यों कहा जाता है, इसको पितृहंता वंश का उपाधि क्यों दिया गया है। देखिए, हर्यक वंश के जो अंतिम शासक थे उसका नाम था नागदशक। नागदशक के पिता का नाम था उदयन। उदयन ने राजपाट के लिए अपने पिता अजातशत्रु का हत्या किया। उसके बाद अजातशत्रु ने राजपाट के लिए अपने पिता बिम्बिसार का हत्या किया, जिसके कारण इस वंश को पितृहंता वंश भी कहा जाता है, क्योंकि दो राजा उदयन ने अपने, अपने पिता अजातशत्रु का हत्या किया राजपाट के लिए और अजातशत्रु ने अपने पिता बिम्बिसार का हत्या किया राजपाट के लिए, जिसके कारण हर्यक वंश को उपाधि दिया गया है पितृहंता वंश का। और इस वंश के संस्थापक थे बिम्बिसार। बिम्बिसार का उपनाम है श्रेणिक, जिस जिन्होंने बौद्ध धर्म अपनाया था और गौतम बुद्ध इनके मित्र थे। बिम्बिसार का दरबारी का नाम था जीवक, जो आयुर्वेदिक आचार्य था, एक निपुण आयुर्वेदिक आचार्य था। बिम्बिसार ने नगर बसाया था राजगृह को और बिम्बिसार ने अपने राज्य विस्तार के लिए त्रियक नीति अपनाया था और हर्यक वंश की राजधानी था गिरिव्रज। बिम्बिसार का शासनकाल था बावन वर्ष। बावन वर्ष तक बिम्बिसार ने मगध साम्राज्य में शासन किया था। बिम्बिसार ने राज्य विस्तार के लिए त्रियक नीति अपनाया था, जिसमें पहला है युद्ध, दूसरा है मैत्री और तीसरा है विवाह। पर सबसे पहले युद्ध को देखते हैं। देखिए, बिम्बिसार ने ब्रह्मदत्त को हराकर उसके राज्य अंग को मगध में मिला लिया। ब्रह्मदत्त को हराकर अंग को मगध में मिला लिया बिम्बिसार ने। उसके बाद देखते हैं चंपा। चंपा राज्य को भी बिम्बिसार ने जीता और कुशल प्रशासन पर जोर दिया। अंग को जीता, चंपा राज्य को जीता और कुशल प्रशासन पर जोर दिया। तो ये थी युद्ध नीति राज्य विस्तार के लिए। उसके बाद देखते हैं मैत्री। देखिए बिम्बिसार एक कुशल प्रशासक था। वह जानता था कि जिन राज्यों को वह हरा नहीं सकता या हराना मुश्किल है उनके साथ मैत्री कर ले ताकि विषम और सम परिस्थितियों में सहायता लिया और दिया जा सके। देखिए इसी के तहत अवंती के राजा हैं प्रघोत, और प्रघोत पांडु रोग से पीड़ित थे, मतलब पीलिया रोग से पीड़ित थे, जिनके इलाज के लिए बिम्बिसार ने अपने राजवैद्य जीवक को भेजा था। प्रघोत, राजा प्रघोत के इलाज के लिए जो पांडु रोग से पीड़ित थे अर्थात पीलिया रोग से पीड़ित थे, इनके इलाज के लिए बिम्बिसार ने अपने राजवैद्य जीवक को भेजा था। उसके बाद तीसरा है युद्ध विस्तार नीति विवाह। देखिए बिम्बिसार ने अपने राज्य विस्तार के लिए तीन विवाह किए थे। इसमें से पहला है प्रथम विवाह। कौशल के शासक हैं प्रसेनजीत, और प्रसेनजीत की बहन का नाम है कोशला देवी या महाकोशला। तो कोशला देवी और महाकोशला से प्रथम विवाह करते हैं बिम्बिसार। उसके बाद देखते हैं बिम्बिसार का द्वितीय विवाह। देखिए वैशाली, वैशाली में शासन है लिच्छवी वंश का, और लिच्छवी वंश के शासक हैं चेतक। चेतक की बहन का नाम है चेतना या छलना। तो चेतना या छलना के साथ विवाह करते हैं बिम्बिसार, और इन दोनों से एक पुत्र पैदा होगा अजातशत्रु, और यही अजातशत्रु आगे जाकर राजपाट के लिए अपने पिता बिम्बिसार का हत्या करेगा। उसके बाद आगे देखते हैं तृतीय विवाह। देखिए बिम्बिसार का तृतीय विवाह, मद्र की राजकुमारी का नाम है क्षेमा, और क्षेमा से विवाह करेंगे बिम्बिसार, और इन दोनों से एक पुत्री पैदा होगी जिसका नाम है खेमा। क्षेमा और बिम्बिसार से एक पुत्री पैदा होगी खेमा, और खेमा आगे जाकर बौद्ध धर्म स्वीकार करेगी। तो इस वीडियो में हम लोगों ने बिम्बिसार के बारे में पढ़ा कि किस प्रकार बिम्बिसार ने शासन किया और राज्य विस्तार के लिए त्रियक नीति अपनाई और तीन विवाह किया। उसमें त्रियक नीति में शामिल थे युद्ध, मैत्री, विवाह और तीन विवाह किया। पहला कोसला देवी से, दूसरा चेतना या छलना से, और तीसरा विवाह क्षेमा से। तो इस वीडियो में हम लोगों ने बिम्बिसार के बारे में पढ़ा। आगे की वीडियो में हम लोग अजातशत्रु के बारे में पढ़ेंगे। तो आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल Hindi voice को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। धन्यवाद।